कोरोना के दूसरी लेहर ने पूरी तरीके से कहर बर पर खाये लगातार कोरोना संक्रमन के आंकड़े बढ़ते जा रहे हैं अस्पतालों में बेड उपलब्द नहीं है दवाईयों की किलत देखने को मिल रही है सरकार अपने इस तरह पर लगातार परियास कर रहे हैं लेकिन स्पीच हर बार की तरह इस बार भी कुछ लोग आम हैं कुछ लोग खास हैं जो मदद के लिए बाहर निकले और मदद करने के लिए अलगलग तरीके से उप्योग कर रहे हैं ऐसी एक सक्षियत है हमारे साथ में रुक्ष्मन हिकमारी जो की राजजितिक तालुकात भी रखत बात करते हैं और समझते हैं कि किस तरीके से इस महामारी की बीच में रुक्ष्मन कुमारी लोगों तक पोँच रहे हैं क्योंकि अलग तरह की इस बार चुनोती है पिछली बार जब था उसमें खादे सामगरी बड़ी चुनोती थी लेकिन इस बार जड़ोत है दवायां व वेंटिलेटर ऑक्सेजन जो इस विधा है आप हमको अप्रोच करें तो वहीं सी शुरूआ यह पूरा थिंग और लोगों ने हमें डारेक्ट मैसेज करना शुरू किया जब बहुत ज्यादा हो गए तो फिर मैंने कोविड राजस्तान करके ग्रूप शुरू किया और कोटा जैपूर, भीलवाडा, जोतपूर, अजमेर, अलवर, जहां-जहां मतलब हमको लग रहा है कि जादा लोग सामने आ रहे हैं मारे पेशन्स तो वहां पे हमने लोकेट किये हमारे वॉलेंटियर्ज आपको मैं कहना चाहती हूँ यह पूरा जो हमारा नेट्वरकिंग हमने कि पूरा वॉलेंटियर बेज है और मैं राजस्तान को सालाम करना चाहती हूँ कि इतने सारे लोग हैं जो हमारे राजस्तान की जनता को सेवा और उनकी मदद करने को ऐसे पेंडमिक में भी तयार हैं तो यह काबिले तारीफ है और मैं अपने आपको फॉर्चुनेट समझती ह कि मैं यह नेट्वरकिंग करके लोगों की मदद कर पा रहे हूं जी किस तरह से आप मदद कर पा रहे हैं किस तरह से नेट्वरकिंग हो पा रहे हैं और किस तरह की जो डिमांड है वो सामने ज़्याद तरह लिए है तो इनिशली तो आपको पता है कि इंजेक्शन्स करा और अधिकारियों की भी मदद ली और वहां के प्रसिद लोग हैं जो भी इंफ्लोएंसर्स मानती हूं जैसे मैं अगर उदेपुर की बात करूं तो दो तीन ऐसे बड़े इंफ्लोएंस थे उनसे मैंने बात करी उन्होंने कहा ठीक है तो सब सामने आ रहे हैं मैं पर्टिक लिवाजी नहीं हो रही और लोग बाग आगे होके हमारे राजस्तान की जनता को बचाने के लिए काम कर रहे हैं जी इस में देखिए सोसल मीडिया की जरी आप इस नेट्वर्किंग को चला रहे हैं पूरा खास उरत गरीब जो तपका है जिसको सब्जा मैसूस होती है सब्सक्राइब कर सकते हैं लेकिन जरुत मन जो है वो गरीब तपका है और उनकी जो अस्पतालों में यह भी हम देखते हैं कई बार सुनवाई भी नहीं हो पाती हो अप्रोच नहीं कर पाते हैं उस लिए होल पर क्योंकि संकट इसमें बड़ा है हो उस्पिटल के सामने पूचा पारी है देखे अभी तो हम लोग उनी को मदद कर पा रहे हैं जो हमें अप्रोच कर रहे हैं जो सोशल मीडिया या फेस्बुक के द्वारा या वाटसेप के द्वारा मुझे लगता है कि आपके चैनल के माध्यम से अगर हम वो लोगों को मदद कर पाएं जो हेल्प है वो पहुचा पाएं जी अब तक कितने लोगों तक आप लोग पहुच पाएं और किस तरह से आप सको अडेंटिफाइए करते हैं कि कौन सही है कौन गलत है क्योंकि इस समय यह भी देखने को मिल रहा है कि काला बजारी कि सिकायते भी लगाता रही है को यह सा नही लोग हॉस्पिटल में भी बात करते हैं कि ABCD बैड नंबर पर यह यह पेशेंट है उसकी क्या स्थिती हम फॉलो अप कर रहे हैं इसलिए हम आज इतने सक्सेस्फुल है कि सही जगे सही लोगों को हम मदद कर पाएं तो हम आइडेंटिफाइ करते हैं पहले हमारे वॉलेंट और सही क्रिटिकल लोगों को किलिस्ट बनाते हैं फिर वो मुझे भेजते हैं और मैं पूरी कोशिश करती हूँ सभी जित्ते भी हमारे पास रिसॉर्स है उनके द्वारा कि उनकी मदद की जाए तो लगभग हमें आपको कह रही हूं शुरुआत में हमने दस से लेके डेड लोगों की अब तो आना शुरू है और रोज हम लोग असी सो डेड़ सो लोगों की हम मदद कर पा रहे हैं देखिए आकड़ा हमने अभी कोई गिना नहीं है अभी हमारा में एम यही है कि हम जादा से जादा लोगों को मदद कर पाएंगे एक्जेक्ट आकड़ा जब कि आज राजस्तान में हर कोई बहार आके लोगों की मदद कर सकता है और हमें करनी चयहिए वही सोच से हम सब को प्रेणा भी देना चाहते हैं कि आईए आप मदद करिये लोगों की जैक्ड़ास्तान की बहार से भी आपके पास में कुछ क्विए आई थे और वहांपर यह सरकार होने चाहिए बीजीप चाहिए कोंगरस उनने एक दूसरे की मदद में करी अ मेरको ऐसा लग रहा है कि परसो शायद मैंने ट्वीट किया था नागपुर में एक पेशन्ट था जिसको हॉस्पिटल में बेड की रिक्वाइमेंट थी और मैंने ट्वीट करके अधित्य ठ खाकरे और प्रफुल पटेल और सुपरिया सुलिय जी को और यूथ कॉंगरस को इन सब को टैग किया मैं आपको कहना चाहते हूं कि लगभग कुछी मिंटों में सब के फोन आये मेरे पास वहां गए और उन लोगों को बेड प्रोवाइड कि तो ये काबिले तारीफे सोश जी ने भी ट्वीट किया जहां मुझे टैग किया कि रुक्ष्मनी कुमारी ये इस पेशेंट को हेल्प चाहिए तो मुझे लगता है कि देखे वो भाजपा में है मैं कॉंग्रस में हूँ तो इस समय कोई मुझे नहीं लगता जैसे मैं ये नहीं सोचती कि पार्टी से उठ के हम लोग काम कर रहे हैं और मुझे अच्छा लगा कि हम लोग मिलके उस पेशेंट को हेल्प कर पाए जी वक्त है जब हमें राजनेती से उठकर लोगों तक पहुंचना है क्योंकि जो महामारी हमारे सब के सामने है उस महामारी से हमें नहीं हमारे परदेश के लोगों को बचा के निकालना है और इसी में एक जो परियास रुक्षमानी कुमारी कर रही है वो वाकई काविली तारीफ है और खास तोर से सोचल मीडिया का जो दोर है उसका किस तरीके से बहतर उप्यों किया जा सकता है वो एक उदार नहीं आपर देखने हो को मिल रहा है और इसी सो सब्सक्राइब कर सकते हैं उसमें लोगों का सैयोग करिए सैयोगी विजिंदर के साथ जस्वंत सिंग एटीविभारत जेपूर